सब्सक्राइब कीजिए health and beauty tips with Nisha channel को, साथ में बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें मेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए। और ये सब बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको घर में डायमंड फेशियल करने का तरीका बताने जा रही हूँ। फेशियल की बात करें तो फेशियल कराने के लिए अक्सर हमें पार्लर जाना पड़ता है, जिससे हमारा पैसा और हमारा समय दोनों बर्बाद होता है और उसका जो इफेक्ट है वो भी कुछ ही दिनों तक रहता है। जो आज मैं आपको फेशियल ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ ये बहुत बहुत इफेक्टिव है दोस्तों, ट्रस्ट मी। अगर आप उसको एक बार कीजिएगा घर में, उसके बाद आप पार्लर जाके फेशियल कराना भूल जाइएगा, इतना इफेक्टिव है। ये फेशियल ट्रीटमेंट आपके डेड स्किन सेल को रिमूव करके आपके फेशियल skin को टाइट करेगा, फाइन लाइन और एजिंग प्रोसेस को रिड्यूस करेगा, पिगमेंटेशन, दाग धब्बे को दूर करेगा, डैमेज हो चुके skin को रिपेयर करके उसको लाइटन, ब्राइटन और ग्लोइंग बनाएगा। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे करना है दोस्तों। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो को आप मिस ना करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसको कैसे करना है। इस पूरे फेशियल ट्रीटमेंट को मैंने थ्री स्टेप में डिवाइड किया है। पहला है Cleansing. इसके लिए हमें चाहिए एक चम्मच Baking soda और पानी। आप एक चम्मच Baking soda ले लीजिए, उसमें पानी डाल के उसको अच्छे से एक पेस्ट बना लीजिए। अपने चेहरे, अपने गर्दन पर उसको अप्लाई कीजिए। हल्के हाथों से दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से मसाज कीजिए। उसके बाद सूखने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये सूख जाए फिर आप उसे ठंडे पानी से धो लीजिए। ये बहुत बहुत अच्छा तरीका है। Baking soda एक बहुत अच्छा क्लींजर है, ये एक अच्छा एक्सफोलिएट भी है। ये हमारे डेड स्किन सेल को रिमूव करके skin के पीएच लेवल को बैलेंस करता है, जो स्पॉटलेस क्लियर skin के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है दोस्तों। सो यहाँ पे हमारा पहला स्टेप कंप्लीट होता है। सेकंड स्टेप है Scrubbing. इसके लिए हमें चाहिए चावल का आटा और नींबू का रस। आप एक चम्मच चावल का आटा ले लीजिए, उसमें नींबू का रस मिलाकर उसको अच्छे से मिला लीजिए। अपने चेहरे, अपने गर्दन पे उसको अप्लाई कीजिए। दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से मसाज कीजिए। उसके बाद जब ये सूख जाए फिर आप उसको अच्छे से ठंडे पानी से धो लीजिए। ये भी बहुत अच्छा तरीका है दोस्तों। चावल का आटा एक नेचुरल स्क्रबर है, इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। ये हमारे टैन को रिमूव करता है, इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, हमारी skin को अंदर से रिपेयर करता है। नींबू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, हमारी skin को अंदर से साफ तो करता है, साथ में ये हमारी skin को ब्राइट भी बनाता है। तो यहाँ पे हमारा सेकेंड स्टेप कंप्लीट होता है। थर्ड स्टेप है Facial Mask. इसके लिए हमें चाहिए चावल का आटा, बेसन, दही और Honey. आप इन चारों को अच्छे से मिला लीजिए और अपने साफ चेहरे, अपने गर्दन पे इसको अप्लाई कीजिए। एक मिनट तक हल्के हाथों से मसाज कीजिए। उसके बाद सूखने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये सूख जाए फिर आप उसे ठंडे पानी से धो लीजिए। यहाँ पे हमारा थर्ड स्टेप कंप्लीट होता है। ये बहुत बहुत इफेक्टिव तरीका है दोस्तों। चावल का आटा हमारे skin के लिए बहुत अच्छा होता है। बेसन हमारे देश में सदियों से skin लाइटनिंग और skin को यूथफुल बनाने के लिए यूज़ होता है। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारे skin के लिए बहुत बहुत अच्छा होता है। Honey एक नेचुरल मॉइस्चराइजर है जो हमारे skin के लिए बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे आप जब अपने चेहरे को धो लीजिएगा उसके बाद अपना फेवरेट मॉइस्चराइजर लगाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.